जय मसीह की प्रियो प्रियो एक दादी हैं जो कि ट्रेन में परमेश्वर के वचनों को पढ़ते हैं। आप सभी ने शायद फेसबुक और व्हाट्सएप में ये फ़ोटो देखा होगा। तो उनसे हमको क्या सीखना चाहिए प्रियो? प्रियो, उनसे हम ये सीख सकते हैं कि परमेश्वर के वचन हम किसी भी सिचुएशन या कहीं पर भी हो, लेकिन परमेश्वर के वचन को हमको पढ़ना ज़रूरी है प्रियो। वो फ़ोटो को मैं आपको शेयर कर रहा हूँ प्रियो, आप देखिए कि वो ट्रेन में भी परमेश्वर के वचन पढ़ रहे। प्रियो, उनको सीट नहीं मिला होगा। शायद आप उस फोटो को देखकर सोच सकते हैं कि शायद उनको बैठने के लिए जगह नहीं मिली, लेकिन वो क्या कर रहे हैं, नीचे बैठकर भी परमेश्वर के वचनों को पढ़ रहा है। कि हमको भी इसी तरह से परमेश्वर के वचनों को पढ़ने में हमको लज्जाना नहीं, लेकिन हर समय हमको हर घड़ी कहीं पर भी हम परमेश्वर के वचनों को पढ़ सकते हैं प्रियो। प्रियो, मैं एक और फोटो आपको शेयर कर रहा हूँ। वो अंकल हैं, क्या है वो कैसी अवस्था में है तो भी परमेश्वर के वचनों को वो पढ़ रहा है। बाइबल से प्रेम है प्रियो, परमेश्वर से प्रेम है उनका, तो वो क्या कर रहे हैं, परमेश्वर के वचनों को पढ़ रहे हैं। क्योंकि परमेश्वर के वचन क्या है, मधु से भी मीठे। आप बाइबल पढ़ते हैं तो आपको भी महसूस होता होगा कि यश परमेश्वर मुझसे बातचीत करता है। प्रियो, क्योंकि ये परमेश्वर के वचन क्या है, जीवित वचन है प्रियो। जब हम पढ़ते हैं तो हमसे बातचीत करते हैं और हमको आत्मिक प्रोत्साहन देते हैं और आत्मिक उन्नति में और आत्मिक बुद्धि में हम बढ़ते हैं प्रियो। हमको परमेश्वर के वचनों को पढ़ना जरूरी है प्रियो। जिस तरह से आप देख रहे हैं कि अंकल और एक दादी जो कि एक ट्रेन में है वो अभी तो भी परमेश्वर के वचनों को पढ़ रहे हैं। इसलिए हमको हर समय बाइबल को पढ़ना जरूरी है। परमेश्वर का वचन कहता है, भजन संहिता 119 का 103 आयत में कहा गया है, तेरे वचन मुझको कैसे मीठे लगते हैं, वे मेरे मुंह में मधु से भी मीठे लगते हैं। इस तरह से परमेश्वर का वचन कहा गया। प्रियो, हमको ये वचन पढ़ना जरूरी है क्योंकि ये मधु से भी मीठे हैं प्रियो। इसलिए हमको परमेश्वर के वचनों को पढ़ना है और जब हम परमेश्वर के वचनों को पढ़ते हैं तो हम पाप से भी दूर रहते, क्योंकि परमेश्वर का वचन कहा गया है। भजन संहिता 119 का 11 आयत में कहा, मैंने तेरे वचन को अपने हृदय में रख छोड़ा है कि तेरे विरुद्ध पाप ना करूँ। इस तरह से हालेलुया, Praise the Lord. जब हम परमेश्वर के वचनों को पढ़ते हैं तो परमेश्वर के वचन क्या है, हमारे हृदय में रहते हैं, तो हम पाप से दूर रहते। इसलिए परमेश्वर के वचनों को हमको पढ़ते हुए आगे बढ़ना है प्रियो। तो, तो प्रियो, आप सीख सकते हैं उन अंकल को और उस दादी को कि आप किस तरह से वो कैसे अवस्था में तो भी परमेश्वर के वचनों को पढ़ रहे हैं। प्रियो, यही prameshvar ka prem है और इन वचनों को हमको भी पढ़ना ज़रूरी है प्रियो। यदि प्रियो इस video को आपको अच्छा लगा है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और लोग भी आशीषित होने पाए। God bless you all.